सबसे पहले बात जम्मू कश्मीर से article 370 हटाने के केंद्र सरकार के फैसले की, और यह फैसला बरकरार रहेगा। सुप्रीम कोर्ट की पाँच जजों की संविधान पीठ ने सोमवार को ही कहा है और article 370 अस्थायी प्रावधान था। संविधान के अनुच्छेद एक और 370 से स्पष्ट है कि जम्मू और कश्मीर भारत का अभिन्न अंग है और भारतीय संविधान के सभी प्रावधान वहाँ लागू हो सकती हैं। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने राज्य में तीस सितंबर दो हज़ार चौबीस तक विधानसभा चुनाव कराने के आदेश दिए। दरअसल मोदी सरकार ने अपने दूसरे कार्यकाल में पांच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को article 370 खत्म कर दिया था। साथ ही राज्य को दो हिस्सों जम्मू और कश्मीर और लद्दाख में बांट दिया था। इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में कुल तेईस याचिकाएँ दाखिल हुई थी और पाँच जजों की बेंच ने सभी याचिकाओं की एक साथ सुनवाई की थी, जिसके बाद इसे सही ठहराया है।
6 of the Constitution of India and Section 92 of the Constitution of Jammu and Kashmir is constitutionally valid. We have held that this court need not adjudicate on the validity of the proclamations because, one, the pleadings of the petitioners in the writ petitions indicate that their principal challenge is by the judgment of the Constitution Bench in Sampat Prakash. Fourth, the effect of the President declaring under Clause 3 of Article 370 that Article 370 ceases to exist is that the provisions of the Constitution which apply to every state in the first schedule would equally apply to the state of Jammu and Kashmir. Articles 371D and 370 bracket 3 were introduced with the purpose of enhancing constitutional integration and not for the disintegration.
उधर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर पीएम मोदी ने ट्वीट किया और इस फैसले की सराहना के साथ ही कहा कि फैसला ऐतिहासिक था। सुप्रीम कोर्ट ने संसद का फैसला बरकरार रखा और अनुच्छेद 370 से लोग पीड़ित थे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है और इसको ऐतिहासिक फैसला बताया है। तो वहीं सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद प्रतिक्रियाओं का दौर भी चला है और बिहार की बात करें तो जेडीयू प्रवक्ता नीरज कुमार ने केंद्र सरकार से मांग करते हुए स्पेशल कैटेगरी स्टेट पर नजरिया स्पष्ट करने की भी मांग कर डाली है।
माननीय सर्वोच्च न्यायालय के फैसले पर कोई राजनीतिक टिप्पणी नहीं, लेकिन केंद्र सरकार से हमारी यह उम्मीद जरूर है कि संविधान के अनुच्छेद 371 ए से लेके जेड तक, जिसमें गुजरात, महाराष्ट्र को विशेष श्रेणी का दर्जा हासिल है, इस पर भी केंद्र सरकार को अपना नजरिया स्पष्ट करना चाहिए।
तो सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले को सही ठहराया है और आपको बता दें कि पाँच जजों की जो बेंच है उसने इस, इसे सही ठहराया है और जिस तरीके से इसको लेकर सियासी बयानबाजी भी हो रही थी और आज एक तरीके से कहा जाए इस फैसले को सही ठहराया है, जिसके बाद अब जो है ये अलग तरीके से इसका इम्पैक्ट भी देखने को मिल रहा है और धारा 370 को लेकर जिस तरीके से राजनीतिक दल अलग अलग तरीकों से बातें रख रहे थे और 2019 में मोदी सरकार ने इसे वहाँ से हटाया था इसके प्रावधान को, और अब supreme court ने इस फैसले को सही ठहराया है, जिसके बाद सियासत और आगे बढ़ेगी। हमारे साथ हमारे संपादक अशोक मिश्र हैं, हम इनसे बातचीत करेंगे। सर, धारा 370 जो jammukashmir में जिस तरीके से 2019 में मोदी सरकार ने इसे हटाया था, अब supreme court ने आज इसे सही ठहरा दिया है। सामने लोकसभा चुनाव है, इन सब के मद्देनजर बीजेपी को कितना इसका फायदा होगा, फिर सियासत कैसे बढ़ेगी?
देखिए, बीजेपी का जब से गठन हुआ तब से बीजेपी के नेता ये नारा लगाते रहे थे कि jammukashmir हमारा है, और वहाँ पे बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी ने जाकर के वहाँ झंडा भी फहराया था। और धारा 370 हटाने का जो है सो हर समय हर चुनाव में बीजेपी वादा करती रही थी और बीजेपी के चुनावी घोषणा पत्र में यह प्रमुखता से रखा जाता था। नरेंद्र मोदी और अमित शाह की सरकार बनी तो इसे हटाया भी गया, लेकिन इसके खिलाफ में इस आपने खुद बताया है कि दो दर्जन लगभग याचिकाएँ दायर की गई और कहा गया कि ये jammukashmir की जो स्वायत्तता है उसके खिलाफ है ये आदेश, यानी कि महामहिम राष्ट्रपति ने जो रद्द किया है इस अध्यादेश को, तो वो गलत है। आज supreme court का फुल बेंच का एक तरह से कहिए कि आ, फैसला आ चुका है और supreme court ने माना है कि 370 जो धारा लगाई गई थी, जो अध्यादेश लाया गया था उस समय, उस समय उसकी ज़रूरत थी। उस समय देश को एक सूत्र में बांधने के लिए इसकी आवश्यकता थी, इसलिए ये धारा लगाई गई। और राष्ट्रपति को ये अधिकार है कि जब वो चाहें तब ये धारा समाप्त कर सकते हैं। और म-, बताया गया कि, आ, जो jammukashmir को के बारे में कहा जा रहा है तो वो भारत का एक अभिन्न अंग है और एक संप्रभु राज्य है। तो ऐसी परिस्थिति में धारा से, केंद्र सरकार ने जो फैसला लिया है वो फैसला बिल्कुल सही है। हाँ, एक बात जरूर उसने कहा है कि उसकी, उसका जो स्वरूप है वो बरकरार रहना चाहिए और सितंबर 2024 के पहले वहाँ चुनाव हो जाए, विधानसभा का चुनाव हो जाए। आपने जो सवाल पूछा है उसमें आप ये एक, अम, समझ सकते हैं कि इसका बहुत बड़ा लाभ बीजेपी ले सकती है। हालांकि लाभ मिलेगा या नहीं मिलेगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन बीजेपी इस आसन्न लोकसभा चुनाव में जो 2024 में होने वाला है उसमें ये जनता के बीच जा करके वो कहेगी कि हमारे पास बहुमत था, हमारे पास ताकत थी, तो हमने इसे समाप्त किया और इसके विरोध में जिन लोगों ने, अ, कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया तो हमारे फैसले को भारत के सर्वोच्च अदालत ने भी मुहर लगा दी है। यानी कि बीजेपी के नेता या वर्तमान प्रधानमंत्री और अमित शाह कहेंगे जाके जनता के बीच में कि हमने सही फैसला लिया और भारत की जनता भी चाहती थी इसे और ये न्यायपालिका भी इसे सही मानती है, तो इसका राजनीतिक लाभ लेने की कोशिश करेगी। और अब सुप्रीम कोर्ट से में जब यह मामला गया और इस पर जब फैसले आ चुके हैं तो उम्मीद की जानी चाहिए कि jammukashmir के जो नेता जो वोट की राजनीति करते थे और उनको लगता था कि ये फैसला कहीं न कहीं राजनीतिक प्रतिशोध के रूप में लिया गया है, तो उनको भी अब मानना चाहिए कि न्यायपालिका ने भी केंद्र सरकार के इस फैसले पर मुहर लगा दी है और अब उनको भी लोकतंत्र में भरोसा रखना चाहिए और चुनाव मैदान में जा कर के जनता के बीच अपनी बात रखनी चाहिए। क्योंकि विधानसभा के चुनाव जल्दी कराने का सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया, लेकिन 2024 में ही लोकसभा का चुनाव है, तो ऐसी परिस्थिति में केंद्र सरकार लगातार ये अपनी मंशा जाहिर करती रही है कि विधानसभा और लोकसभा के चुनाव एक साथ हों, तो ऐसी परिस्थिति में हो सकता है कि 2024 का जो लोकसभा चुनाव है उसके साथ ही jammukashmir के विधानसभा का भी चुनाव हो जाए। लेकिन ये खास करके नरेंद्र मोदी की सरकार की बहुत बड़ी जीत है कि सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीम बेंच ने ये फैसला दिया है जो उनके हक में जाता है।
चलिए, इस पूरी बातचीत के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हमारे संपादक अशोक मिश्र बता रहे थे कि किस तरीके से ये जो धारा 370 को लेके जो आज फैसला आया है और इसे सही ठहराया है सुप्रीम कोर्ट ने, और इसको लेकर अब लोकसभा चुनाव है सामने, सियासत भी तेज होगी।